नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है Nitric Acid, जिसे हम एसिड नाइट्रिकम के भी नाम से जानते हैं। यह हमारे शरीर में कहां कहां असर करती है, किन किन बीमारियों में इस मेडिसिन का हम यूज कर सकते हैं, किस पोटेंसी में हमें इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए, किस पोटेंसी में यह सबसे अच्छे रिजल्ट देती है, क्या हमें 30 पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज करना है, क्या 200, क्या 1 एम पोटेंसी में हमें इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए, किस पोटेंसी में यह सबसे अच्छे रिजल्ट देती है। साथ ही साथ बात करेंगे दोस्तों इसके वेल मार्क की नोट सिम्टम के बारे में कि पेशेंट्स में हमें क्या वेल मार्क की नोट सिम्टम हमें देखने को मिलेंगे, तो पेशेंट्स को हमें Nitric Acid मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझे और मेडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। यदि आप किसी भी डिसीज से सफर कर रहे हैं, उसकी मेडिसिन आप जानना चाहते हैं तो आप हमारी लाइव क्लिनिक ज्वाइन कर सकते हैं। डेली साढ़े साढ़े आठ बजे मैं लाइव आता हूं और आप हमारी लाइव क्लिनिक ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बात करेंगे Nitric Acid मेडिसिन के बारे में। सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके वेल मार्क की नोट सिम्टम के बारे में कि क्या इसके वेल मार्क की नोट सिम्टम हमें देखने को मिलेंगे पेशेंट्स में, तो पेशेंट्स को हमें नाइट्रिक मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। सुई चुभने जैसा दर्द, हिंदी में समझा रहा हूं, सुई चुभने जैसा दर्द बॉडी के किसी भी पार्ट में आपको होता है, किसी भी डिजीज में यह लक्षण आपको देखने को मिलता है तो उस मेडिसिन का उसमें यूज किया जाता है। बेल मार्क की नोट सिम्टम यह पेशेंट्स में हम मेडिसिन में हमें देखने को मिलता है, चाहे वह piles हो, चाहे वह फिशर हो, चाहे वह फिस्टुला हो, चाहे वह ब्रोंकाइटिस हो, चाहे वह अस्थमा हो, चाहे वह निमोनिया हो, चाहे वह जांघों में आपके दर्द हो रहा है, चाहे पिंडलियों में आपके इस तरह का दर्द हो रहा है, या आपको बवासीर की काफी लंबे समय से प्रॉब्लम्स है, तो इस मेडिसिन का यूज उसमें किया जाता है। Well mark की note symptom of this nitric acid medicine, या लक्षण देखने को मिल रहा है तो आप मेडिसिन यूज कर सकते हैं। दूसरा आता है, यह जो मेडिसिन है हमारे स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन में बहुत ही अच्छा काम करती है। जब जो हमारी स्किन होती है वहां म्यूकस मेम्ब्रेन से जैसे ही जुड़ती है, वहां पे जैसे ही क्रैक्स आने लगते हैं, जहां पे जैसे या कि यहाँ पे यहाँ क्रैक्स आने लगे हैं, तो उसमें यह इसका बेलमार्क की सिम्टम है, उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। आपके यहाँ छोटे बच्चे हैं, सभी के यहाँ छोटे बच्चे होते हैं, जो बच्चे कोयला, कलम, चाक ज्यादा खाते हैं, मिट्टी ज्यादा खाते हैं, तो उसमें यहाँ रामबाण की तरह काम करती है। यह आप पहली बार यदि सुन रहे हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें और यह वीडियो अपने फैमिली मेंबर में फॉरवर्ड कर दें ताकि उनका बच्चा चाक, कलम, कोयला, मिट्टी खाता है तो इस मेडिसिन का वहां यूज कर सकते हैं। किस पोटेंसी में करना है वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। बहुत ही अच्छा रामबाण की तरह काम करती है, उसमें बच्चा धीरे धीरे करके जो है चाक, कलम, मिट्टी खाना धीरे धीरे करके छोड़ देता है। यह इसका वेलमार्क की नोट सिम्टम है।
इसके बाद नेक्स्ट बेलमार्क की नोट सिम्टम हमें यह देखने को मिलता है, जो भी इसका डिस्चार्ज होता है बहुत ही एक्रिड होता है और जहां भी इसका एक्रिड डिस्चार्ज होता है, जहां भी त्वचा में लग दे लग जाता है, वहां त्वचा, त्वचा जो होती है, स्किन होती है, वहां की पूरी तरह से छिल जाती है और पेशेंट को बहुत ज्यादा जलन महसूस होती है, बहुत ज्यादा एक्रिड इसका डिस्चार्ज होता है, उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यह इसका एक बेलमार्क की नोट सिम्टम है। तो चलिए आइए जान लेते हैं आप किन किन डिजीजों में इस मेडिसिन का हम यूज कर सकते हैं, किस तरह के लक्षण हमें देखने को मिलेंगे। तो पेशेंट्स को आपको नाइट्रिक मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है और किस पोटेंसी में कब हम इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। पहले नंबर पे आप आता है दोस्तों piles के केस में आप बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको piles की प्रॉब्लम है, काफी लंबे समय से आप piles के लिए परेशान होते हैं, जब भी आप स्टूल पास करना, करने जाते हैं तो स्टूल पास करते समय आपको सुई चुभने जैसा दर्द होता है, काफी दर्द का सामना आपको करना पड़ता है, आपको हमेशा गड़न महसूस होती है। स्टूल पास करके जैसे ही आप आते हैं तो हमेशा दर्द आपको बना रहता है, चीड़, चीरने फाड़ने जैसा दर्द होता है, असहनीय दर्द होता है, तो उसमें यह रामबाण की तरह काम करती है। 200 पोटेंसी में दिन में एक बार ही लेना है, कम से कम 15 दिन तक आप लेंगे तो आपकी जो piles की जो प्रॉब्लम्स होता है, जो इस तरह का दर्द आपको सहना पड़ रहा है, कटिंग लाइक पेन आपको सहना पड़ रहा है, वह पूरी तरह से ठीक हो जाता है। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। दूसरे नंबर पे आता है फिशर की प्रॉब्लम। यदि आपको फिशर की काफी लंबे समय से प्रॉब्लम्स है, जैसे मैंने आपको बताया था, यह जो, जो हमारी स्किन और म्यूको, म्यूकस मेम्ब्रेन आपस में जहां जुड़ती है, यदि वहां पे क्रैक्स आने लगे हैं तो उसमें यहाँ रामबाण की तरह काम करती है। फिशर में आपकी क्रैक्स आने लगे हैं, वहां पे बहुत ज्यादा दर्द होता है, उठने बैठने में आपको प्रॉब्लम्स होती है। 200 पोटेंसी में Nitric Acid 15 दिन तक यूज करना है, इसके बाद मेडिसिन का रिपीटेशन ना करें, प्रॉब्लम धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट लक्षण आता है फिस्टुला में, यह बहुत ही अच्छा काम करती है। फिस्टुला में यदि यह लक्षण देखने को मिल रहे हैं तो इस मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं। इसमें जो डिस्चार्ज होता है बहुत ही ज्यादा एक्रीड होता है और जहां डिस्चार्ज होता है, डिस्चार्ज आपकी स्किन में लगता है, वहां की जो स्किन होती है वह छिल जाती है, वहां पे जलन महसूस होती है, तो उस कंडीशन में 200 पोटेंसी में 15 दिन तक इस मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट आता है निमोनिया के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। जब कफ बहुत ज्यादा जम जाता है, सांसें बहुत ज्यादा बच्चा धीरे धीरे करके बहुत तेज लेने लगता है और सीने में सुई चुभने जैसा दर्द होता है, तो उसमें आप बहुत ही अच्छा काम करती है। 30 पोटेंसी में दिन में एक ही बार देना है, 15 दिन तक देना है, 15 दिन के बाद मेडिसिन को बंद कर देना है, बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट आता है अस्थमा ब्रोंकाइटिस के केस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जब अस्थमा की प्रॉब्लम हो जाती है, लंग्स में ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम्स हो जाती है, उस कंडीशन में पेशेंट को सुई चुभने जैसा दर्द होता है, सांस लेने में सुई चुभने जैसा दर्द होता है, कफ काफी जम जाता है, तो उसे डाइल्यूट करने के लिए Nitric Acid बहुत ही अच्छा काम करती है। बॉडी के किसी भी पार्ट में सुई चुभने जैसा दर्द हो रहा है, Nitric Acid का यूज आप कर सकते हैं। 30 पोटेंसी में 4 बूंद सुबह, 4 बूंद शाम को आपको करना है। बहुत ही अच्छे रिजल्ट इसमें देखने को मिलते हैं। पोटेंसी, पोटेंसी का रिपीटेशन, पोटेंसी का यूज आपको करनी है, किस पोटेंसी में करना है वीडियो के साथ में ही आपको मैं बताते चल रहा हूं, तो वीडियो पोटेंसी को आप नोट कर सकते हैं अपनी डिसीज के अनुसार।
नेक्स्ट आता है बच्चों में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन बच्चों को मिट्टी खाने की आदत है, चाक खाने की आदत है, कोयला मुंह में डालकर बढ़िया आराम से चबाते रहते हैं, बच्चों को कलम देते हैं आप लिखने के लिए, चला कलम मुंह में डाल के बढ़िया मजे से चबाते रहते हैं और आप बहुत ज्यादा परेशान हैं, तो थर्टी पोटेंसी में दिन में एक ही बार आपको देना है, कम से कम पंद्रह से बीस दिन तक देंगे, बच्चों की यह प्रॉब्लम धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। जो बच्चे चाय बहुत ज्यादा पीते हैं, गर्म चीज ज्यादा खाते हैं, चटपटा ज्यादा खाते हैं और कॉफी ज्यादा पीते हैं, उस चीज से आप ज्यादा परेशान हैं, तो उसमें नक्स भूमिका बहुत ही अच्छा काम करती है। यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं कलम, चाक, कोयला, मट्टी, इसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है Nitric Acid. नक्स भूमिका के साथ भी इसका कंपैरिजन किया जाता है। नेक्स्ट लक्षण आता है म्यूकस मेम्ब्रेन में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जहां पे हमारी स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन आपस में मिलती है वहां पे क्रैक्स आने लगते हैं। जैसे आप स्किन में देख पा रहे हैं, यहाँ पे होंठों में क्रैक्स आ जाते हैं, कान के आसपास क्रैक्स आ जाते हैं, पैरों में क्रैक्स आ जाते हैं, तो उस कंडीशन में Nitric Acid बहुत ही अच्छा काम करती है। वहां पे एक्रीड दर्द आपको महसूस होता है, सुई चुभने जैसा दर्द होता है और इस तरह के क्रैक्स आपके शरीर में देखने को मिल रहे हैं कहीं भी, तो Nitric Acid 30 पोटेंस में चार बूंद सुबह चार बूंद से आपको यूज कर सकते हैं। आपकी प्रॉब्लम जो है धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट लक्षण आता है कॉन्स्टिपेशंस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको कॉन्स्टिपेशंस की काफी लंबे समय से प्रॉब्लम्स है, जब भी आप स्टूल पास करने जाते हैं तो काफी दर्द का आपको सामना करना पड़ता है, प्रॉपर तरीका से आपका पेट साफ नहीं हो पाता, प्रॉपर तरीका से आपका पेट साफ नहीं होगा और वहां पे सुई चुभने जैसा दर्द आपको देखने को मिलेगा और चीरने फाड़ने जैसा दर्द, आसनी दर्द आपको देखने को मिलेगा। तो उस कंडीशन में Nitric Acid बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में यूज करना है, चार बूंद सुबह चार बूंद शाम को, कम से कम पंद्रह दिन तक यूज करना है। आपकी जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट आता है दोस्तों, यहाँ गाउट के केस में, गठिया के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको गाउट की प्रॉब्लम्स है, काफी लंबे समय से आप परेशान हैं, यूरिक एसिड आपका प्रॉपर तरीका से नॉर्मल नहीं होता, जब भी आप पेशाब करने जाते हैं तो यूरिन से आपको घोड़े की बदबू जैसी स्मेल आती है, बहुत गंदी बू आती है, तो उस कंडीशन में Nitric Acid 30 पोटेंसी में चार बूंद सुबह चार बूंद शाम को आपको यूज करना चाहिए। आपकी जो यूरिक एसिड की प्रॉब्लम है धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाती है, बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों इन लक्षणों में आपको इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए। जो मैंने आपको प्रॉब्लम्स बताई है, मेडिसिन का डोज भी आपको बताया है, किस पोटेंसी में आपको यूज करना है, काफी अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। यदि आपको किसी भी तरह की कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट्स बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। यदि आप काफी लंबे समय से किसी भी डिसीज से सफर कर रहे हैं, यदि आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है। इसके अंदर मैं अपना Whatsaap number दे देता हूं, आप हमसे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।
तो आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें और डेली रात्रि साढ़े आठ बजे लाइव क्लिनिक जरूर ज्वाइन करें। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।